लेटेस्ट अपडेट्स के लिए अल्ट्रा चनल्स को सब्सक्राइब करें और डेल आइटिन को प्रेस करें सब्सक्राइब करें यह लापको बस बस अब चलो लेबरेरी बन अरे भाई बन क्यों अब इसे अरे बाबा सर की स्पीच समझ गए ना क्यों बंद हो रही है यस यस आचलो लेट्स गू अगर आप मेरी बात तो सुनिये नहीं कभी नहीं अरे हम क्या टेमो करेंगे अरे खोली मारो यार चलो चलो निरभे जी को नहीं सुनना है क्या आचलो लेट्स गो में चेरमें से इस बारी में बात कर लूँगा I'm sorry मैं आप लोगों को चायवाई पिला नहीं सका दरहसल हमारे यहां जनरेशन गैप पर एक सेमिनर चल रहा है अज सेमिनर का लास्ट यह है हमारे कॉलिज के प्रोफेसर निरभे सक्सेना बोल रहा है और यहां पर कोई भी उनकी स्वीच छोड़ना नहीं चाहता मैंने भी उनका बहुत नाम सुना है क्या हम लोग भी? Oh sure, आए Thank you अरे जल्दी चल निरभे साब का भाशन शुरू हो गया है पिछले साथ दिनों से चले आ रहे इस सेमिनार में बड़ी बड़ी हस्तियों ने अपने विचार रखे हैं मैं इस नतीजे पर पहुचा हूं कि बढ़ापे की अवस्था एक बढ़ाव है और युवा अवस्था एक बढ़ाव कुछ लोगों ने युवकों पर अपने विचारों के जोरदार भूसे मारे हैं जैसे मैं वित्रा जी का जिख्व करूंगा आपने बड़े वजन के साथ कहा कि आज के युवक पद्दिमाः, मर्यादाहीन, उनमादी और नजाने क्या-क्या है शायद वित्रा जी खवा है अपने लड़कों से और अपना उस्सा सारे हिंदुस ताहिं के युवकों पर उंडेल रहे हैं वो ये क्यों भूल जाते हैं कि हर पुरानी पीड़ी कभी न कभी नई पीड़ी रह चुकी है इस पर एक शेहर याद आया पुरानी रोशनी में और नई में फर्क इतना है उसे कश्टी नहीं मिलती इसे साहिर नहीं मिलता एक बात तुस साहस के साथ मैं कहूंगा कि बहाव भटक सकता है पहक सकता है दिशाहीन हो सकता है लेकिन बहाव ही कुछ बदल सकता है करंती ला सकता है पड़ाव नहीं ज्यादा ज्यादा खुश होने की जरूरत नहीं है मैंने बदलने की बात की है लेकिन जो बदलेगा वो पहले से अच्छा होगा या ज्यादा खराब हो जाएगा ये मैंने नहीं का ये सच है कि उम्र का नशा हमें उन्मादी बना देता है और फिर होता क्या है हम निकलते हैं किसी मसले का हर ढूनने और हाथ आता है एक नया मसला आज हर बात पर हरताल मोर्चे घिराओ तोड़ फोड़ नहीं ये बात हर एक युवक पर लागू नहीं होती लेकिन कुछ लड़के संजय गुपता जैसे होते हैं ये संजय गुपता जो अपने साथ और दस भीज लड़कों को जोड़ लेते हैं यूनियन की बैठक होती है लाइबरेडी में नया फर्निचर आना चाहिए नई किताबे आनी चाहिए तो क्या करना है चलो लाइबरेडी को ही तोड़ देते है और इस तोड़ फोड़ में चप्राशी मन्शाराम का सर फट जाता है नया फर्निचर नहीं आए नई किताबे नहीं आए हां मन्शाराम के सर पर तेरा टाके जरूर लग गए यह हमारे रंगढ़न हमें पूरी तरह से आजादी देना बंदर के हाथ में उस तरह देना है हाँ उस तरह यहां अंकुष्ट चाहिए यहां सोचने में ठहराव चाहिए यहां हर कदम उठाने से पहले उसके परणाम दुश परणाम की समझ चाहिए लेकिन आज जरूरत है पिता और दादा को बेटे और पोते को समझने की उनसे चिलने की नहीं दादाओं की भी एक बड़ी समस्या है वो अपनी बात दादागीरी से मनवाना चाहते है और हर बात पे अपनी उम्र और अपने तजुर्बे का रोब जारते है मुझे बच्पन में सीटी बजाने का बड़ा शौक था और मेरे दादाजी जो थे वो मेरी सीटी से बहुत चड़ते अक्सर मुझे भड़क जाया करते थे तो एक दिन मैंने भी ताओ में आके कह दिया कि देखिये दादाजी मेरी सीटी आपके खराटों से ज्यादा खतरनाक तो नहीं है जिने मैं रात भर परदाश करता रहता हूँ और दो दिन तक बातचीत बन वो मुझे अपने पास ही सुलाया करते थे लेकिन जैसे ही उनकी आँख लगती मैं खिसक ले था मां के पास सुबह जब मेरी आँख खुलती मैं वापस उन्हीं के बिस्तर पर होता है एक अलग ही रिष्टा बन गया था दादाजी के साथ उनके न रहने के बाद जो कमी खटकी मुझे है वो मैं कहने सकते हुआ उनकी डाट उनका प्यार उनका खुस्सा बहुत यादा है सच तो यह है कि हम पिता और दादाजी की छाया से कट नहीं सकते हमारा आधार तो यहीं से शुरू होता है हमें जिन्दगी में लड़ने और जूजने की क्षमता यहीं से मिलती है आखिर में मैं यहीं कहूंगा कि पुरानी पीडी के पास तजुर्बे और अनुभव की आँखें हैं लेकिन जोश और उमंग के पाउं नहीं हैं और नई पीडी के पास जोश और उमंग के पाओं हैं, लेकिन तजुर्बे और अनुभव की आखें नहीं हैं, अगर ये दोनों चीजें एक हो जाएं, तो ही पुरानी रोशनी की कश्टी में बैठ कर नई रोशनी अपनी मन्जिल तक पहुच सकती है। मज़ा, वाज़ा, वाज़ा, वाज निर्मेशा प्रस गोजा तरीक शेर हो जाएं आःँ, तरीक शेर हो जाएं, आण तरीक शेर हो जाएं, चलिए शेर नहीं, सफ़ा शेर सुदिएं अपनी जमी अपना आकाश पैदा कर अपना अलग एक नया इतिहास पैदा कर मांगने से जिन्दगी कब मिलती है दोस्त अपने हर कदम में एक नया विश्वास पैदा कर सारी यहाँ इन कि तरह से आपको भोई जासे, आफे तुरिभाने से इस से बाई लगई से, से आपकी स्पीछ बहाद अच्छी लगी से तैंक यू, तांक यू वेरी मुच्छ बड़ा मज़ा है सारा अका सवा सेरवला शेर बड़ा जबर्दा सर के विचार स्वामी विवेका नंजी से कितने मिलते हैं बिल्कुल सही कहा तुम्हे अरे ठककर तु तु यहां बंबई में कैसे वो क्या है कि तुमने अपनी स्वीच में बाकी सब का सिकर किया सर्फ मैं ही रह गया था तो मैं आ गया वैसे तो ट्रांसफर के नाम पे बुखार आ जाता है लेकिन जब मुझे पता चला कि अपने यार के शहर में जा रहा हो तो बस चल दिया तो फिर तुझे आया हुए कितने दिन हुए बस कल राती तो आया हूँ घर क्यों नहीं आया अरे यार ठिकाना जमाने में लगा हुआ था मेरे एक रिश्चतार का घर यहां खाली पड़ा हुआ है बस वहीं डेरा जमा दिया हमने अकेले आदमी के लिए पूरे घर की क्या जरूरत है मेरे साथ के लिए आजाता तेरी दीदी बहुत नाराज होगी हां बता रहा हूँ मैं मना लूँगा उसे अरे हां कनिया ने फिर प्रॉब्लम तो नहीं खड़ी की नहीं अभी तक तो नहीं और बताओ हमारी गुडिया केसी है अब चलो घर चल के देख लो कौन कैसा है और विजय क्या कर रहा है कोई भी आदमी पढ़ाई करने के बाद क्या करता है नौकरी नौकरी नहीं नौकरी की तलाश हाँ, अफ़कोर्स मारा ले रिया रानो आयो आयो चश्मा घर भूल आयो, देखता नहीं है लंगोर कहे का माप कहना जी, मेरी नजर नीचे नहीं पड़ी थी यहां यह बिलकुल ठीक कह रहा है हमने भी आपको नहीं देखा जी जाने दीजे, जाने दीजे तुम लोग तिनों जान बचकर यहां हो पड़ मैं बोलू ऐसा नहीं जी हां, बिक्त ऐसा नहीं है बत्तमीस तुमने छुआ मुझे कॉमल, महिमी, रिटू, प्रिया पड़ आप क्या कह रही जी, मैने पकरदाना तुम आप दिर जाती नहीं इतने सुंदर हतों से ऐसे काम नहीं किया जाते है विजे, तुम यहां? यह तुम बहुत अच्छा हुआ अब और भी मताएगा पित्निक का तुम क्या लाए हो खाने को? हम तो बोगर्स, होट डॉग, जुफकर हमेशा खाने की बात हनी, यह विजे है हमारे कॉलिज का एक स्टूडेंट कॉलिज का नमबर वन और विजे, यह हनी है हनी, नाम जैसी मिठाज मिजाज में नहीं है शायद तालीम में प्यार महबत की कमी रह गई थी इसलिए नफरत बाटती फिर रही हैं आप वैसे इनका नाम हनी नहीं नाक फनी होना चाहिए था विजे, तुम्हारा भी जवाब नहीं हनी, गुस्सा थूप दो अब हमसे मिलके डांस करेंगे विजे भी बहुत अच्छा डांसर है हाँ, मैं तो तयार हूँ अगर यह मेरा साथ दें तब डांस, और तुम्हारे साथ इल्ले हाँ, हाँ एले इल्ले इल्ले कोई निशानी दे जा ओ जाने वाली कुछ और नहीं तो दे जा प्यार भरी गाली कच और नहीं तो दे जा प्यार भरी गाई हच्छे नहीं लग तेरे मुझे तेरे होट थिले खिले हिले थिले हिले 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 आल Гुला भी형से तेरे जैसे कामल किले हिले हिले पकी डिडिगरी और साइटिफिकेट्स देखे है मैं نے कोई सपारिश है। जी नहीं फिर ये नौकरी आपको नहीं मिल सकती देखिए मुझे नौकरी की बहुत ज़रूरत है आप वक्त यूँ खराब कर रहे है मेरा मिस्स जूली यस मडम शर्माजी का लड़का बाहर आया है क्या हम बुला उसे अंदर जी अच्छा रहने दो यह आप ठीक नहीं कर रही है आप जानती है कि मैं यह जॉब डिजर्व करता हूँ फिर भी पानी ली जी मैं यह आपको नौकरी देती हूँ मंगर तुमकर एक रिशुवत देने पड़ेगी अच्छा वो तुम्हे साथ लाया हूँ आपकी नौकरी पक्टी कैसी नौकरी दे दी आपने इसे यह बड़ा निकमा आदमी है दाजी हलो पेटा क्या चल रहा है भाया अकल इंटव्यू है ना उसी के रिएसल चल दी है पूर्वा भ्यास तुम सीरिसली नौकरी दून रहा है क्या भाया आप भी मजा करते हैं अखबार में वेकंसी की कॉलम देखते देखते मेरी आखे ठक गई है इसी लिए नौकरी नहीं मिल रही है तुम्हें देखो जिंदगी में नौकरी और शादी के बारे में कभी सीरिस नहीं होना चाहिए मेरे खयाल सी ये दोनों चीजें सुनिश्चित है रोजी रोटी के लिए ओफिस के किसी कॉने में एक टेबल और सिंदगी में प्यार महबबत के लिए एक बीवी क्यों बात है के ने बात है जागी यह लो कुछ करते है यार क्या विजय कैसा है गुला लगता है तेरी बाड़ी बाई तेरफ ज्यादा जुकी हुई है अच्छा मालूम ने सीधा करने का है का चलना यार बर्जू आये आये धन्य भाग हमारे जो आप हमारे बीच पधारे शंकर देखता क्या है राम कसम ग्रहक तो भगवान का रूप होते हैं इनकी आरती उतार सुना ने क्या सेट क्या बोला फटाफट आरती उतार हमारे ए फोकट मंजले के कप्तान ये तेरा उधार खाता अब यह नहीं चलेगा अब यहां सिर्फ रोकड़ा चलेगा रोकड़ा अरे हो जाएगा तेरा इसा बाबु भाई हो जाएगा शिर्फ यह कबार यह कबार अपना बार जाने का चक्कर चला ना फिर अपना सब दोस्त लोगों का कड़की पो पो मतलब कड़की बाग जाएगा आयो आन्ना ये तो हमेशे के लिए भारिज जाना रहे हमारे कंट्री तेरको बहुत जेल चुका है क्या और तु अरे यार अरे क्या नाम है तेरा यार मांगीलाल पूरा नाम बोलना मांगीलाल घणेपन पारे नाम क्या आगे तो बापु का नाम लगाते है वो मेरे बापु का नाम है वो जिन्दा है क्या नहीं, स्वर्गबास हो गया उनका तो इन कलाकारों के रंग में रंग कर शांती पहुचा रहे उनकी आत्मा को अरे घरेपन आगे का भी कुछ सोचा है के नहीं? हाँ, सोचा है क्या? अभी तो बापु का गणा माल पड़ा है और बाद में जब मेरा बेटा पेटा होगा तो वो कमा के खिलाएगा वाँ, वाँ, क्या उच्च विचार है बाभु बाई, मैं एक फोन कर लेता हूँ खबरदार अगर मेरे फोन को हाथ लगाया तो लड़कियों से चक्कर चलाता है वो भी मेरे फोन से फोकट में अरे घड़े पढ़न, इस्त्री की कमाई खाना पाप है वीवी की नहीं तु जा, फोन कर, निकल जागी यर बाभु वे अब फोन करो फोन करो, शादी करो, और मेरा हिसाब चुकता करो जाओ, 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 फोन करो और सुन, अगर कुछ बात आगे बढ़े न, तो दोजार रुपए एडवांस ले ले न बाभु भाई का हिसाब कर देते हैं आ, वाँ, क्या आइडिया है तुम लोग को इंटेलिजिन्टों में शुरू सही मानता था अच्छा, बोलो, तुम लोग क्या-क्या खाओगे, अरे वेटर आओ, इदार आओ, ये लोग जो महांगे ही में दो, आओ, चलो इंस्पक्टर भाटकर बोल रहा हूँ देखे, मैं भर दिसाई, दिसाई इंटेनाशनल कंपणी, 36 लिंकी कोड़ तो बोल रहा हूँ मुझे किसीने फोन पर मार देने के दमकी दिये आप ठीक से बताईए, किसने आपको फोन किया था मैं उसके आवास पर अचाद नहीं पाएं, श्वक्तर, आप फरन आदेए मैं आता हूँ, शरमा, जी साब जीब निकालो, चलो, जी साब जीब चलो, जीब आएं Are you all right? Yes sir, don't worry, kekira mut kijyay हम लोग यही बले है, okay Parasara Parasara बखतापो강 एिझ वाख हुआ खुआ हो बया ऑ은ंज हम वेँ घर झाई झाला एबन पमनusion हुई हुआ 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 प्यूजदी तो आपको दिए plastics झाल, झाल, झाल आ… झाल, झाल, झाल झाल बजो ती सौल्टी आपी आठी आठी अफ में आठी आठी हाई खुलो गया, खुलो गया, सब आपे खुलो गया बाया, क्या हुआ? कुछ नहीं, चल तेरोरी सुमन, मेरी घड़ी और कोट कहा है? अभी लाती हुँ भाया सुमन, सुमन, बुलाना बन कर दो अब थोड़ी ही दिनों में भ्याकर चली जाएगी अब दिनी कितनी बाकी रह गए आप भाभी बाद मैं तो भूली जाता हूँ यह तो हमें छोड़ के चली जाने वाली है अच्छा, आप रोने मत लग ना ले जाओ इसे स्कूल अमी, पापा मुसे नाराज है बात नहीं करते है अच्छा? चलिए, आप बात किजी इससे नहीं, मैं बिलकुल बात नहीं करूँगा यह मेरी बात नहीं मानती, बहुत जिद्धी हो गई है ठीक है, चलो बुआ अब बड़े भाईया, बोल दीजे न, प्लीज नहीं, मैं इससे बिलकुल नहीं बोलूँगा हाँ, एक पपी जरूर ले सकता हूँ बाई बाई पपा, बाई बाई ममी, बाई बाई यह चोटे मिया कहाँ चले गए, सुबह सुबह कल कह रहे थे प्रशान की भाई को एडमेशन दिलाना है चाह दिखता नहीं है क्या, इडियट मैडम, गलती मेरी नहीं, आप की है कमाल है, खुद देखती किदर है और चलती किदर है मैं जानती हूँ यह हरकत तुमने जान बुशकर की है वैसे था तो इतिफाक, लेकिन मज़ा आ गया क्यों, धक्के से हिल गई ना मैडम, इस टककर के लिए थोड़ी बहुत कुसूरवर आपकी जवानी है जिसने आपके चाल में नशा पैदा कर दिया है और थोड़ा बहुत कुसूर आपके इन जूतों का भी है इस तरह क्या घूर रहे हो? संभालिये, संभालिये, ये लड़किया उची हील पहन कर जमीन से उठने की बजाए, कैरेक्टर से उठना क्यों नहीं चाहती पतानी क्या समझता है अपने आपको क्या हो हानी, किसकी बात कर रही है तू हेक, लंगूर, चोड़ ना, तू क्या लेगी? समूसे? मैं तो डोसा लोंगी सुनो, डोसा ले आ और डोसा के पहले समूसे ले आओ, जल्दी जल्दी क्या हुआ, कोछ सीरियस बात है क्या है मैं शेरिबॉख को क्या हो गया? आपको शायद कंपनी के जरूरत है एक कॉफी आप हमारे साथ पी लीजिए अपनी ये अदा आप किसी और लड़की को जाके दिखाई है उठीए उठीए कमभक्त दिल को कोई जची ही नहीं जिस दिन से आपकी ये सूरत देखी है क्यों भई पुरुशोकर पुरिशार्ट की पुंगी बजा रहे हो एक अबला नारी को सता रहे हो तुम्हें बीश्वे पढ़नी के कोई ज़रूरत नहीं इन्होंने मेरे साथ बत्ते मीजी की है इन्ही सबक भी मैं ही सिखाऊंगे सूरत तो तुम्हें पहले ही जज गए थी मिजास कैसे लगा अबला नारी आज की अबला नारी तुम जैसो का तबला वजाना खूब जानती है हुआ है बहुत तीखी है वह यह मेरा एडमिशन तेरा एडमिशन हो गया है और कल से तुझे कॉले छोड़ने भी मैं ही आऊंगा हुआ हुआ है नमस्ते क्यों बात है करने मेरी भाण जी में वैसे यहां की सबसे टॉप टूड़न्ट है बहुत तीज़ी से पीकप किया है इसने वैसा ही पीकप हनी की मामी कभी था मेरा मतलब है संगीत और नृत में जगड़े में उसका बहुत पिकप था बड़ी जल्दी कुसे हो जाती थी मामा जी इधर से गुजर रहा था तो सोचा तुझे देखता चलिए हलो हनी तुम डांच भी सिखती हो कमाले कभी बताया है नहीं वेतु मेरी बती जी है वेतु बेटा हलो बोलो हलो है किसी प्यारी बच्ची है मैं भगवान दाथ हनी का मामा ओ मामा जी आपसे मिलकर बहुत खुशी होगी मामा जी आप चलिए अरी थेर तो तुने वीजे के बारे में कभी बताया नहीं इतना अच्छा दोस्त है तुमारा अच्छा हमारी कोई दोस्ती नहीं है अच्छा तो कड़ी उबल गई हम छोटों का यही प्रॉब्लम है बड़े बूड़ों को अंधेरे में नहीं रखना चाहिए जो सच है और फिर मामा जी से क्या छुपाना क्यों मामा जी वाँ बड़ी अच्छी बात करिये तुम्हें ऐसे विचार ऐसा यूवग आज की यूग में वाँ बेटी मुझे तेरी पसंद पसंद आई अज आज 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 तेरे देवर ने आज तीर मार लिया है तु जल्दी से उसे शाबाशी दे या क्या तुने तेरे लिए एक सुन्दर-सुन्दर आहा प्यारी प्यारी आहा बहू का इंतिजाम कर दिया है लिकिन है कॉन्द अ क्या कि क्या है आरे बाबा गहीं है लेकिन है ऊपर वाले की फैक्ट्री का सबसे बढ़िया प्रोडक्टप से किसी प्रोडूक्से पर होता है आयसाए लुमा आल्यो हाँ, इलू-इलू, मार्क, ना रंगी सा रंग, नेमू जैसी सन सनाती ताज़गी, लाला, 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 मिर्ची जैसी तीकी, उसकी थोड़ी गडबर है, लेकिन मैं उसको लाइन पर ले आँगा, मेरा भईया, मेरा तक्या, भईया के रूम में, चलता हूँ पावला हो गया पागल के लिगा भाईया आज कल शहर का मौसम कुछ बदला सा नहीं लगता आपको आपको नहीं लगता कुछ चेंज क्या हो गया है हवाओं का रुख कुछ बदल सा गया है दूप में तपन तो है लेकिन थोड़ी ठंडक लिये हुए सुबा कुछ जादा खि कर्क बाठी हुई ? ओ, मेरा तक्या ? हाँ यह रात-ें यह मौसम–छी का किनारा, यह शन्चल हवा क्या हो गया, इसे? ऐसी हालत तो तब ही होती है जब तू मेरे को बहुत अच्य लगती है सोझा AKA तुच्ण है पूच मैने तरी पप्पी क्यो ली? आपने मेरी पप्ती क्यों ली तेरा डान स्कूल बहुत अच्छा है मेरे डान स्कूल से पप्ती का क्या क्या कनेक्शन है आप यह जोड़ी दिकला आप अच्छा है हुआ हुआ है वीजे है हाई वीजे आप मैं तुमें छोड़ देती हूं आ ना यहां आज सूरज कांसे निकला अरे यहां मेरे पास बैठो अजया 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 बहुत तेल्स हो तुम आखिर तुमने दिवाना बना ही डाला मुझे आज के मुलाकात मेरी स्किम में नहीं थी अरे हनी तुम विजय के साथ आकिर तुझे वह हो ही गया मुझे मालूम था कि एक दिन वह होना ही था अच्छा तुझे मालूम था तो बस समझ ले हो गई मुहपत वाव तो अजय के पाटी हो जाए याए एक दिन तो होनी थी महपत हो गई हो गई चैन मेरा खोना था नींद मेरी खोनी थी खो गई, खो गई, खो गई एक दिन तो होनी थी क्यामत हो गई, हो गई चैन मेरा खोना था नींद मेरी खोनी थी खो गई, खो गई, खो गई एक दिन तो होनी थी महपत हो गई, हो गई आने भी रोका, तुमने भी रोका, तुमने भी रोका, मैंने भी रोका, तुमने भी रोका, पर ये जवानी ने गई धोका आया हवा का एक ऐसा जोका, एक ऐसा जोका ना ना परते ये शरारत हो गई, हो गई एक दिन तो होने भी महाबत हो गई, हो गई जीना है मुश्किल, मरना है मुश्किल देना नहीं था पर दे दिया दिल दे के हम ता दिवाने हुए, दिवाने हुए पूछो ना हम से जो हालत हो गई, हो गई एक दिन तो होने भी महाबत हो गई, हो गई जीन दो हो गई कर दिन दो हो गई झाल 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 होटों पिलाथी ऐंखों में हाथी होटों पिलाथी आखों में आथी जुल्भों के जैसे में परेश्वा थी इस दिल के हाथों मुश्किल में जाती मुश्किल में जा थी दिल दे दिया तो बस फुलसत हो गई हो गई एक दिन का हाली थी महाबत हो गई हो गई चैन मेरा खोना था दीन मेरी खोनी थी खा गई, खा गई, खा गई एक दिन तो होनी थी महाबत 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 यह तिरे आशीं प्रिकल रही है संभाली अपने आपको विजय सहाब अरे तुम लोग इतना शर्माय लज्जाय से क्यों बैठे हो खुदी तो मिलना चाह रहे थे यह प्रशांत, तंभी, यह घनेपन चैशी कृष्णा वैसे इसका नाम मांगी लाल है, लेकिन हमने इसका नाम घनेपन रखा हुआ है घनेपन? अब तो यह अपना पुराना नाम भी भूल गया है पड़ में का घनेपन बाद घनेपन बोलता हूँ हनी अपने यार है, मस्ट छोकरे लोग है हां मगर आप यह सब कुछ मुझे क्यों बता रहे है वो क्या है कि आपको मेरे बारे में सब कुछ पता चल जाना चाहिए इसलिए क्यों? आप मुझे अपने बारे में सब कुछ क्यों बता देना चाहते है हनी हम एक दूसरे से प्यार करते हैं और कल को हमारी शादी शादी अरे हनी तु हस क्यों रही है मिस्टर विजय पहले तो आप ये गलत फैमी दूर कर लीज़े कि मैं आपसे मुहबबत करती हूँ हनी जी हनी क्या कह रही है तु अरे आज ही तो तुने हम सब के सामने वो सब नाटक था यही बताने के लिए तो मैंने तुम सब लोगों को यह बुलाया है क्या मजाक है यह नहीं यह बिल्कुल सीरियस है वो जो था वो मजाक था वैसे तुम जैसे दिलफेक और आशिक मिजास लड़के तो पहले भी बहुत टकरा चुके हैं मैंने सोचा एक और को ही आजमालिया जाए मोहिनी यह लोग दिल से माला माल और दिमाग से कंगाल होते हैं यह बहुत हो गया हनी देखो बिल्कुल ठीक ही कह रही हूँ लड़की ने एक बार मुस्कुरा के क्या देख लिया बस हो गई अपनी लोजी सीधा हाथ थामके शादी के मंदप में पहुच गए क्या रफ्तार है आपकी विजय साथ लेकिन मैं आपको एक बात बता देना चाहती हूँ कि मैं दिल ही नहीं दिमाग भी रखती हूँ आने यह बात तुम अकेले में भी कह सकती थी मगर मैं जान भूच कर सब के सामने तुम्हें नीचा दिखाना चाहती थी ताकि अगली बार किसी लड़की के सामने अपना दिल बिच्छाने से पहले तुम मुझे याद रख सको वाह, क्या दरिया देने दिखाई है तुन्हे दसका नौट और दिल के मामने में इतनी कंजूस सिख और दिल में यही फर्क होता है मुझे अले भाई क्या कर रहा हम गरिबों का पैसा क्यों लूट रहो गुला पैर अठा पैसे से यह टैक्स है बनगा गुला डैक्स पैर हटा वरना तेरा बाया कंदा सीधा कर दूँगा यह बरस हो रहा बरसा अब लानारी चाहिए जाहिए इस्पेकर साब मेरी गलती नहीं है अधे गुंडागी भी कनता है इस्पेकर साब मेरी चल हनी चल पुलिस को बता देते हैं विजे की क्यों नहीं लेखी नहीं है उसने तो हमारे लिए ही हाँ अब लानारी चाहिए जाहिए हनी हनी चल पुलिस को बता देते हैं विजे की कोई गलती नहीं है उसने तो हमारे लिए ही है हुआ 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 है ये एक जिन तुम्हें किसी बड़ी परेशाने में डाल सकता है परेशानियों के डर से मैं बुजदिल नहीं बन सकता इंस्पेक्टर साहब मुझसे जो हुआ वो सही है बस अरे यार अब बहुत हो गया चल दस्रकत मार जल्दी अस्पताला फुली स्टेशन से जितना जल्दी हो सके निकल जाना चाहिए नहीं साफ हां और कोशिश ये भी रने चाहिए यहां दुबार आनाने पड़े थांक्यू मैं तो परिशार हो गया पता नहीं तुझसे इतना कैसे जुड़ गया हूं मैं चल थांक्यू इंस्पेक्टर राम कसम छै घंटे हो गये पानी तक ने गया हलक के नीचे इंस्पेक्टर मैं विजय सक्सेना का बड़ा भाई निर्भय सक्सेना वह उसकी जमानत हो गया अभी अभी गया वह किसने ली जमानत उसकी यह बाबुराम के साथ आपका क्या रिष्टा है आपकी जमानत उसने क्यों ली कुछ पूछ रहा हूं मैं छोड़िये न जाने दीजे वहां उठता बैटता इसलिए लेकिन वहां उसके होटल में बैटकर आप करते क्या है सारा दिन आवारा लोगों के साथ तफरी मौज मस्ती मैंने कभी इस बात को लेकर तुम्हें नहीं डाटा भटका रहा कि कामकाज नहीं है तुम्हारे पास और भी तो लोग वहां ये सब देख रहे होंगे ये मरपीट की नौबत कैसे आई आप एरी बात तो सुखो ऐसे लोगों के साथ हमारा कोई मुकाबला नहीं है जितना हो सके इनसे दूर रहना चाहिए कभी कोई ऐसनी मुश्किल मत पैदा कर देना जिसकी वज़ा से मुझे किसी के सामने मदद के लिए सर जुकाना पुड़े क्योंके स्वाभिमान ही मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी पूंजी है चलो नाश्ता कर लो आओ आओ विजू येस इंस्पेक्टर सहाब वो विजय है विजय सक्सेना जी उनके दुजमानत हो गए ओ लेकिन गलाती तो दरसल विजय की थी ही नहीं इंस्पेक्टर सहाब वो गुंडे उस भिखारी से पैसे छीन रहे थे विजय ने तो बस उन्हें रोका था ये बात अगर आप कलबाता देती तो रात भर उने लौकों पे नहीं रहना पड़ता जी देख हनी तु विजय को प्यार नहीं करती तेरी इस बात पर मैं यकीन तो नहीं कर सकती देख मोहिनी मैं उससे प्यार नहीं करती मेरे लिए तो उसके साथ एक पल भी काटना मुश्किल है मैं पुरी जिंदगी काटूंगे उसके साथ जिंदगी काटूंगी मतलब तु क्या समझती ऊआ उसके साथ मैने सा ऐसी कोई बात की नहीं ये शादी की बात तेरे दिवाग में आई कै seperti कैसे आई मतलब, मतलब ये कि तु विजे के बारे में इतना तक सोचने लगी, कि सोचते सोचते शादी तक पहुंच गई या तुने इससे भी आगी का सोच लिया है, SHUT UP मैं तुझे अच्छी तरह से जानती हूँ, इसलिए मैंने ये सारा ब्लॉक रिजर्व कर लिया था तू क्या का क्या बोल रही है, मेरे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है होता है, होता है, प्यार में ऐसा ही होता है, कुछ समझ में नहीं आता बस सिर्फ वही समझ में आता है देख अनी, अगर विजय कोई ऐसा वैसा लड़का होता तो मैं कभी उसकी तरफदारी नहीं करती लेकिन विजय में वो सब खुविया है जो हर लड़की अपने महभूब में ढूनती है वो तुझे बहुत प्यार करता है और तु है कि हमेशा उसका दिल दुखाती रहती है क्या? अब क्या करो बता? मुझे क्या? मुझे के हमाले की चोटी पर खड़े होकर चिलाना पड़ेगा कि विजया लाव यू लाव यू विजया कोई ज़रोत नहीं प्यार करने वाले खामूशी की आवाज पहचानते हैं हाँ अगर तुम अपने गुरूर की चोटी से नीचे उतर आओ और यही बात प्यार भरे अंदास से कह दो तो काफी है ओ, तो यह सब नाटक तुम्हारा ही है तुम पास नहीं आओगे अपने अरकतों से बख्वास बंद करो, एक सच जो तुम्हारी जुबान तक आना चाता है मगर तुम्हारा घमंड उसे रोक लेता है और वो सच यह है कि तुम मुझसे प्यार करती हो देखो वीजे शुट आप, नाम मतलो मेरा तुम एक सरफेरी बतमीज और पागल लड़की हो मैंने यह आखरी कोशिश की थी अब मैं तुम्हारी तरफ पलट कर देखूंगा भी नहीं पस एक बात याद रखना मेरे बिना जिन्दगी गुजारना तुम्हारे लिए एक सजा होगी समझी मैंनी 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 मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ही इकरार करती हूँ दिल क्या है जान भी ले लो मैं कब इलकार करती हूँ विशे मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये खरार करती हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये इकरार करती हूँ दिल क्या है जान भी लिलो मैं कभ इंकार करती हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये इकरार करती हूँ कर दो मावा झार्ज सूफ दूछ। तुम मेरा दिवाना है आज ये मैने जा रहा है तुम मेरा दिवाना है आज ये मैने जा रहा है कुछ भी हो कैसे भी हो रूठा यार मनाना है रूठा यार मनाना है वादे हजार करती हो मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं ये इक्रार करता हूँ दिल क्या है जान भी ले लो मैं कब इंकार करता हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ ये दिल है कुर्बान मेरा तेरी इन ही अधाओं पे मैं मानू या ना मानू लेकिन तेरी वफाओं पे मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करती हूँ मैं ये इक्रार करती हूँ दिल क्या है चान भी ले लो मैं कब इंकार करता हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुम से प्यार करता हूँ मैं तुमसे प्यार करती हूँ तुमसे उससे अपने रास्ते अलग कर रहो यह इश्ग तुम्हारी सेहत के लिए ठीक नहीं है लेकिन आप यह नेक सला देने वाले होते कौन है है मुस्तंभाल के बात कर जानता नहीं है किस आपको हाँ जानता हूँ यह इस शहर की बहुत बड़ी हस्ती है शायद कुछ लोग आपसे यहां डरते भी होंगे लेकिन हम जरा प्राणी दूसरे किसम के है धंकी का अंदाज हमें पसंद नहीं पहले तो आप यह बताईए कि आपका हनी के साथ रिष्टा क्या है तेरी आउकात क्या है मुझसे इस तरह का सवाल करने की केके साहब दामन देखकर हाट डाला कीजिए फिजय सकसेना नाम है मेरा एक शरारा ही जंगल को जला देता है नादा है तू जो शोले को हावा देता है तेरे खून की तासीर भी तेरे भाई जैसी है तुझे बताना ही कि सपनों की दुनिया से निकलकर किस भायानक हकीकत का सामना करना है तुझे हाँ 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 तुम तुम यहाँ क्या चाहिए तुम्हे हाँ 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 इस शहर में रहता है तू हाँ हाँ सुनने नहीं समझाने आया हूँ आज के बाद दूस रड़के से कोई वास्ता नहीं रखेगी क्यों तुम हमारी अच्छी बली जिन्दगी में दखल डालने आ गया है यह बैचारी माबाब के प्यार दुलार के मिरा बढ़ी हुई है इसे बेजान खिलोने के बिश्पाल आये मैंने अर जब इसके जिन्दगी में विजय है मैंने कह दिया रहा विजय से इसका खुछ रिष्टा नहीं बस और एक बास सुन लो केके के दुश्मन के खर में शैनाई नहीं बचती अरे विजयो यह ले पूरे दो लाग है गंशाम जी के दुकान पर जाना जेवर तयार हो गये होंगे जी भावी अच्छा सुन जेवर लेके सिदा घारी आना घर की इज़त की बात है तुझे तो पता है भाईयाने कितनी मुश्किल से पैसे जुटाए है मुझे पता है भावी चलता हूँ जल्दी आना यह तो तिरे साथ बहुत ही बुरा हुआ रामकसम अगर मेरी हैसे दो लाग की होती तो मैं यू उठा कर दे दे था मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा भाईया इतने कम वक्त में रुप्यों का इंतिसाम करेंगे भी तो कहां से हाँ यह बात भी ठीक है तुम्हारा घर भी तो किराय का है एक कामकर तू पार्टी देख मैं ये क्लब गिर्वे रख देता हूँ नहीं बाबो भाई तुमने इतना कैदिया काफी है तो मैं क्या करूँ यह घर की हिज़त का सवाल है अगर कही यह शादी रुख गई ना तो अनर्थ हो जाएगा पहले ही तेरे भाईया को एक अटाक पड़ चुका है एक एक रास्ता है भी जाए काम भी नेख है और तेरा काम भी हो जाएगा बाबो भाई मैं कुछ भी करने के लिए तैयार हूँ किसी का खून करना है बाबो भाई तुम्हारा दिमाग खराब हो गया तुमने सोचा मैं इतना नीचू अरे तो मैं किसी धर्मात्मा के खून की बात नहीं करा वो नारू है ना उसी को मरवाने की सुपार ही निकली है खुटी ने पांच लाग का दिमान की अपार्टिस है अपन तीन लाग में पटा सकते है तेरी बहन की शादी भी निपट जाएगी और मैं भी अपने छोटे बोटे कर्शे दिम्टा लूगा हाँ मगर किसी का खून अब ज्यादा मत सोच नारू एक राक्षास है लोगों की जिंदगी से खेला पेशा है उसका एक पूरे कमजूर आत्मी को मारकर उसके घर पे कबज़ा करके उधर से मौत का धंदा करता है वो वो इस खोट कहीं पर उसके खिलाफ कोई सुनाई नहीं हो सकती अगर कुट्टी ने कहीं सुपारी ले ली लेकिन माबू भाई मुझसे खुन नहीं होगा देख जल्दी कर नारू को मारकर इस शहर का उधार करेगा तू कुछ मत सोच नारू जैसे रावन के अंत के लिए हर युब में राम का जंग होता है तू राम बंचा नहीं यह मुझस नहीं होगा होगा राम का सम जरूर होगा शादी का महूरत अगले बुद्वार का निकला है देखिए महता जी शादी एक साल के लिए रोकनी पड़ेगी क्या क्या रहें आप शादी एक साल बात करेंगे सक्सेना जी रिष्टेदारे में हमारा मजाग बन जाएगा देखिए वो पूरा इंतिसम था हमारे पास लेकिन कुछ हादसा हो गया इसलिए अब पैसे का बंदुबस्त करने के लिए मुझे थोड़ा वक्त तो चाहिए आप मेरे शराफत का नाजायस फाइदा उठा रहे हैं अगर आप में हैस्यत नहीं है तो आपने हा क्यों की थी आप समझ क्यों नहीं मैंने आपसे कहा ना कि पूरा इंतिसम था हमारे पास वो रुपे विजय के हाथ से चिन गए अब दो लाक रुपे की रखम कोई कम तो होती नहीं है आप हमारी मजबूरी क्यों नहीं समझ रहे हम थोड़ी चाहेंगे हमारी लड़की घर में बैठी रहे शादी के लिए आपको जल्दी थी इसलिए हमने हा कर दी बहुत हो गया आप लोग का यह तमाशा मैं अभी और इसी वक्त इस संबंत को तोड़ता हूं ऐसा मत किये मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूं नहीं प्रिती नहीं इनके संबंत तोड़ने से मेरी बहन कुवारी नहीं बैठी रहेगी अच्छा हुआ मुसीबत के वक्त में महता जी की असलियत का पता चल गया किस अध्या आदमी के घर अपी बहन को पाहिस आता है सक्सेला जी बहिया दफाव हुजाई यहांसे दफाव हुजाई यहांसे मैं आपको एक मिन प्रदाश नहीं कर सकता क्या मैड़ी बहिया क्या हो रहा आपका पूचू रोक्तर को बिलाओ बहिया सुमान, विजू आया था? नहीं तो, कहां चला गया? हलो? लुमान, थीति आया थाचू । कर दो I कर दो झाल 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 हुआ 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 है प्याओ ्याओ प्याओ प्याओ कि झेल वार प्रप्शा फ्रवार हाइब कि झेल और लुट कि झेल प्रवल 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 अईन्हायाल तो उर उर तो कर दो अब प्र्द अजाओ तो वे आए बेडन अजाओ प्षेक दो साले को बस मुझे ये बताओ क्यों उसने अपनी आखों से विजे को देखा या नहीं बिल्कुल देखा के के भाई बिजली की कॉन वे लपालब चहरा देखा अपने दुलारे भाई का वा बाबुराम वा तो वो नारू खत्म हो गया जो कभी पैदा ही नहीं हुआ था बस यही चाहता था मैं कि प्रफेसर खुद अपने परवार करते हुए अपने भाई को अपनी आखों से देखे अब अगर विजे जिन्दा बच भी गया तो फासी के फंदे से नहीं बच सकेगा रहाँ क्यूद आएाँ क्यूद आएग हाँ चकर ने फोन करके आपको तुरंद बुलाया था ये फोन खुद चकर नहीं किया था देखिए, आपके खावसा ये तो साफ है कि उस आदमे आप पर बहुत नजदिक सवार किया है कि आप उस आदमे को पैचान सकते हैं? कि आपको ये कुछ बोलनी पा रहे हैं आप कुछ बोलनी पा रहे हैं, बोलिये ना दोक्टर, दोक्टर भावे, भाईया दोक्टर साब, कैसे हैं वो, क्या हुआ उनको, ठेक तो है न वो धबराये नहीं, उस किसम का कोई खत्रा नहीं मगर वो बोल के नहीं पा रहे हैं मिस्टर निर्भय बोलने की ताकत को चुके है अबे, देखिए खून काफी बैजाने की वज़े से दिमाग की ब्रोकास एरिया जहां से बोलने की ताकत का नियंत्रन होता है उस एरिया की ब्लड सप्लाई बंद हो गई है उसी वज़े से उनके साउंड बॉक्स पर असर हुआ है और आवाज चले गए मगर सही ट्रीटमेंट देने पर धीरे धीरे ब्लड सप्लाई चालू हो जाएगी और आवाज आ जाएगी मगर कब टाइम पिरिट की बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता मैं उनसे कब मिल सकता हूँ फिलहाल उन्हें होश में आने में करीबन चार घंटे लग जाएगी ठीक है वर्मा आजबस नज़र रखो मैं बाद में आता हूँ कि बाद में रहीत भाया, भाया, यह सब साज़शे किसी की पहले मुझ से जेवर के रुपए चिल लिये गए मैंने बहुत धूंदा उस आदली को लेकिन उसका कुछ पता नहीं चला ये बात मैं आपको कैसे बताता घर की इसस दाओ पर लग गई थी शायद उसे बचाने के लिए आपको किसी के सामने सर जुकाना पड़ता मुझे कुछ सुजाई नहीं दे रहा था पैसे के लिए मैं कुछ भी कर गुजरने को तयार था और किसी ने इन्ही आलात और बेपसी का फाइदा उठाया तो किसे मेरे हतों आपको परवादेगी कुछिश की किसी दे और मैंने ये क्या किया अरे पागल दिल छोटा मत कर तेरी भाये की आवाज हमेशे के लिए थोड़ी गई है डॉक्टर ने कहा है देरे देरे आवाज आ जाएगी पापा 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 मैंने मंबग भी कर लिया है और दुद्धी भी लिया है और मैंने को तंग भी ने करती बूली ने पापा अंते बात कीजिये ना पापा पापा मैं आदे के हर बात मानूं पापा बोली ना पापा बोली ना पापा आप मैंसे बात कीजिये ना ममी पापा के सबसे नाराज है नहीं बेटे नहीं बेटे तेरे बापा किसी से नाराज नहीं है हमेंसे किसी से भी नाराज नहीं है एक बेदर दिने इनकी आवाज छिन ली इसी वज़े से हम सबकी आखों में आसू है ए भगवान उसे कभे सुकी नहीं रखना जिससे तेरे बापा की आवाज छिने उसे कभे जिससे नहीं है पुरानी रोशनी में और नई में फर्क इतना है, उसे कश्टी नहीं मिलती, इसे साहिल नहीं मिलती एक बार तुस साहस के साथ मैं कहूंगा, के बहाव भटक सकता है, पहक सकता है, दिशाहीन हो सकता है लेकिन बहाव ही कुछ बदल सकता है, करन्ती ला सकता है, पढ़ाव नहीं अपने जमी अपना आकाश पैदा कर, अपना अलग एक नया इतिहास पैदा कर मांगने से जिन्दगी कब मिलती है, दोस्त, अपने हर कदम में एक नया विश्वास पैदा कर कहाँ चलिगे? झालमें कर एक ढोक मिलत necessान अविण कर रोस्तर बदाद्ड़्या नहीं पस्तर नहीं करें इसे रख दो इंस्पेक्टर भाटकर बौल रहा हूं हाँ, इंस्पेक्टर? मैं ठकर, हरिश ठकर बौल रहा हूं प्रोफेसर निरभै सकसेना का दोस मैं यहा हाँ, माड़र से बोल रहा हूं देखें, इंस्पेक्टर, आप पहले मेरी बात अची तरह सुन लीजे, वरना वो लो किसी भी वर्थ मुझे सक्वार सकते हैं आप मुझे जल्दी बताइए, बोल कहां से रहा है मैं यहाँ अक्सागा, माडर से बोल रहा हूँ अध्रे, यह सर, वरन पिर्टोनिंग तेरे को कपर करो, अक्सागा मोड़ स्पार्ट करें, चल्दी यह सर, हाँ, बोले मिस्टर टकर इंस्पेक्टर साथ, मुझे धंका के निरभय को मेरे घर बुलवाने की साज़िस रेची गई थी उन लोगें ने मेरे सर पर रिवॉल्वर रखी थी नहीं, मैं ऐसा नहीं कर सकता वो दोस्त है, मैं उसे धोका नहीं दे सकता जाल नंबर गुमा 626-3107 अज यसा का है वैसा बोल, नहीं तो तेरा सर हाँ, निरभय, मैं, मैं ठकर बोल रहा हूँ नहीं, खबरा के नहीं, खबरा के नहीं देखो मुझे तुमसे कुछ जरूरी बात करनी है तुम, तुम फॉर्डम मेरे घर आजाओ इंस्टेक्टर साब मैं बड़ी मुश्कियों से जान बचा कर भारूँ वो राटता डाल सले को काई में पाल पो, चुमसे चाल, चुमसे चाल, आल पाल हुआ प्रज़ प्रफो प्रफो तुमने घुदर जाओ! अलो! क्या? पुलिस! ठीगे, ठीगे! हाँ! तुमने घुदर जाओ! हेई, कहा जाँदाए? हाँ! क्यों छुपाया ठकर को तुमने? कहा रखा है उसे? कौन ठकर? किसकी बाद करे हो तुम? तुम्हारे आद्ली उसे यहां उठाकर लाए है तुम्हारे आद्ली उसे यहां उठाकर लाए है तुम्हारे आद्ली उसे यहां उठाकर लाए है यहां, तो ठीक है, जा कर ढूण लो, जा मिल गया ठकर, तुम्हारे आदमी ठकर को यही लेकर आए है क्या बक्वास करें हो तुम, यह तो मेरी शराफत है कि मैं तुम्हें यहां अंदर आने दिया और तुम मुझ पर किसी के गिड्नापिंग का बेहुता इल्जाम लगा रहे हो, इसके लिए मैं तुम पर कालू ने खानवाए यह इल्जाम तुम पर कुछ गलत नहीं लग रहा केके, ठकर फोन पर मुझे उस आदमी के बारे में सब कुछ बता रहा था वो यही है इंस्पेक्टर, उसे यही छुपाया गया है मैंने भी उसे याद ढूंदा है फिर भी हमें थलाशी का वाररन लेकर यहाँ तक बहुत देर हो जाएगी ठकर को मार दिया जाएगा और इस कमीने का चैरा कभी बेन अकाब नहीं होगा देखो, मैं इंस्पेक्टर का लेहाँ कर रहा हूँ वरना वरना, वरना तो बहुत देखो, मैं कानूने थोर पर देखो बस किज़े इंस्पेक्टर, आपने काईदे और नियमो की बेडिया बेन रखी है और जुर्म सरयाम सडकों पर नंगा नाच रहा है केके, ठककर अगर जिन्दा नहीं मिला, तो तेरी करदन कानूनी फंदे की पकड में नहीं मेरे पंजो की पकड में होगी, मैं तुझे पर बात कर दूँगा बहुत गैरी दोस्ती है उस प्रफेसर से दोस्ती करबानी चाहते है झाल, झाल, झाई! जए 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 हैँ पाल, झाल, झाल कि भाइबarin दो, पाल झाल कि फाल क्या प्रोफेसर बहुत तरस आता है तेरी इस हालत पर मगर क्या करो तेरी जबान सच्चाई का जहर कुछ ज्यादा ही उगलती है आज तेरी बीवी अचानक तक्रा गई तेरे साथ फेरें लेने की सजा काट रही है बेचारे अरे तू तो टूटे फूटे फर्नीचर की तरह घर के किसी कोने में पड़ा होगा उस बेचारी का खयाल कौन रखता होगा कौन है भाईया लाइए फोन दीजे मुझे भाईया प्लीज मुझे बात करने दीजिए हलो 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 कौन था आपने मुझे बात क्यों नी करने दी जब आप बोल नहीं सकते तो फोन के उठाते आप मैंने पहले भी जब आप से कहा है कि विजू क्यों इनके मन को ठेस पहुंचाई क्यों पहले पहले भगवान ने इती बड़ी सजा दे रखी इनको विजय आज तो मुझे से मिलने के वजह पूछ रहे हो अनी मैं एक ऐसी जगा पर खड़ा हूँ जहां से कोई रास्ता सुझाई नहीं दे रहा तुम्हारा दुख परेशानी क्या मुझे से अलग है विजय मैं तुम्हें तुम्हारे किसी रिष्टे या फर से अलग नहीं करना चाहती मगर मेरे सिने में भी एक दिल है विजय जो प्यार चाहता है खुश्या चाहता है विजय आज मेरे जनम दिन पर उसको रहट का एक तौफा ही दे दिया होता हनी मैं मानती हूं कि प्यार ही सब कुछ नहीं होता लेकिन जिंदगी में प्यार की जगा क्या है ये भी तो मैंने तुम ही से सीखा है विजय लेकिन हनी तुम समझने की कुछ अरे ना कुछ आगे ना कुछ पीछे प्यार ही प्यार गजन के लीचे अरे सुनो बेदर्दी बेदर्द सया हात पकड़कर छोड़ दी बैया आये छोड़ दी बैया सुनो बेदर्दी बेदर्द सया ये प्यार क्याने तुम क्या जाने सुनो बेदर्दी बेदर्द सया ये प्यार क्याने तुम क्या जाने सुनो बेदर्दी बेदर्द सया क्या हो प्यार करत ड़ड़कर जाब जाच करन इत्तरी you कि खलात कर बिंदिया ना कच्रा, बंगन ना कच्रा मेरे लिए तू आसु बुलाया कादे के ये थे तूने हजारों कोई भी वागा याद ना आया ऐसे रचानत ना तूने कर दे तू आ बेदर्ब दे, बेदर्ब सईया ये प्यार क्या है, तू क्या जाने आये न बहुत अच्छा गाती ये दिल नहीं है दुनिया पे बस में दुनिया नहीं है इस दिल के बस में या छोड़ दे तू या छोड़ दे तू अधुनिया के रस में या तोड़ दे तू दे के बस में आगे नंकर है तेरी मर्दी सुंखो बेदर्दे, बेदर्द सईया ये प्यार क्या है तू क्या जाने सुंखो बेदर्दे, बेदर्द सईया हानी, मैं तुमसे प्यार करता हूँ, बहुत प्यार सबने मैंने भी देख डाले बहुत तुम्हारे लिए हर मुश्किल, हर ताकत से लड़ने का होसला था मुझ में लेकिन तक्तिर ने मेरे साथ भयानक मजाग खेला है आज जो कुछ भी भाहिया के साथ हुआ, उसका बेदर मैं हूँ भाहिया कि जान लेने की कोशिश मैने ही की मैने ही उने चाकँ मारा था विजय, क्या कह रहा हो तुम विजय? यह सब मुझ से धोके से कराया गया था मेरी तो कुछ само uncles में नहीं आ रहा विजय समझ में तु मेरी भी कुछ नहीं आ रहा मता नहीं किसने बाभु राम को हथियार बना कर इस्तिमाल किया मेरे बाहे केके की त Wen भाहे के साथ किई पुरानी दुष्मनीे है उसने मुझे धमकाया था और तुम्हारे साथ रिष्टा काटने के लिए भी कहा था इस साज़श के पीछे किसी का भी हाथ हो हनी उसके चेहरे पर नकाब सिर्थ तब तक है जब तक भाबूराविया ठकर मुझे नहीं मिल जाते ठकर न मुझे फोन पर सब कुछ बता दिया था इससे पहले के पोलीस हिफाज़द के लिए भाप पहुँचती उसे उठा लिया गया अब तक उसका कुछ पता नहीं चला आप मुझे लिखेट में अपना बयान दीजिए कि केके के साथ आपकी पुरानी दुश्मनी है उसे ने आपको जान से मानने की कोशिश की देखे आपके बहुम के बाद ही हम उसे कैसी तुश्मनी आपके केके के साथ बोलिया भाईया देखे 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 मिसे तकसरा देखे आप इने समझाईए केके शरका बहुत बड़ा आदमी है उपर तक महुचे है ठीक सबूत और गवान ने मिलने के वज़े से आज तक पुलिस सबचता रहा है इनके बैन देदेने से हम उसके खिलाफ कुछ एक्शन ले सकते है प्लीज बहिए आप बताते हैं क्यों नहीं क्या दुश्मनी है आपकी केके के साथ बोलिये बहिए बोलो भावी तो ये सब उसी का किया धरा है इतना सब कुछ बरदाश्की ये बैठे हैं आप उससे भी नहीं कहा आपने भावी हुआ क्या है मुझे कुछ बताते हैं क्यों नहीं मैं बताती हूँ मुझे बोलने दीजिए ये उन दिनों की बात है जब तेरे भाईया पुना के बी-म कॉलेज में थे बचाईया साथ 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 सर! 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 सब बचाले कि रस सर! सर, सर, बचाले कि रसाइ्या सर! सर बचालेजिए, सर, पिर सर, बचालेजिए! नाँ! सर बचालेजिए! अलो, इजए पुलिस नचिन? प्रॉड्र फिर्ड फिर्ड हुग व्रॉड हाँ यूंगेश दिखा चल कनिया इंस्पेक्टर साब ये देखे कुछ नशा करता था है इंस्पेक्टर गतल हुआ है उसने सरे आम कॉलीज में या गुंटा था ये इंस्पेक्टर इस लग्ये ने पुलीस की मदद की थी ड्रुग्स के बहुत बड़ने स्टॉक के बारे में इंफोर्मेशन दी थी इसने और वो लगव रुबय का जहर जो पुलिस ने पकड़ा था, उसी कन्या का था आप जरा इधर आईए बड़ा जिद्धी टीचर है, समझने की कोशिश ही नहीं करता जरा सोचे, इस केस को उच्छाला तो आपके कोलिज की बदनामी होगी इस लड़के का नाम क्या है, अखिल, कन्या को है, गुंडा, क्या करता है, ड्रग का कारोबार ये लड़का कौन है, बियम कॉलेज का स्टुडेट, फिर प्रेस, ड्रग, लोग, कन्या, अखिल, आपके कोलेज को बढ़ी शोहरत मिलेगी मगर इंस्पेक्टर, मेरे शोचिये, सोचिये, सोचना है क्या, इंस्पेक्टर साब, रेपोर्ट लिखिये, इस लड़के का हून हुआ है, मैं चश्मन दीद कवा हूँ, पुलिस स्टेशन चलिए, हर चीज कानुन से होगी न, चलिए, चलिए मैं आपके भले के लिए कह रहा हूँ, अरे कतल की गवाई देने से जिंदगी उलट-पुलट हो जाती है, अरे इससे सीधा सा एक्सिदेंट का केस बना करागे, एक पुलिस ओफिसर कतल को एक्सिदेंट बना देना चाहता है, वड़ी अच्छी ड्यूटी कर रहे हैं आप, ये कुर्सी और ये वर्दी क्या जज रही है आप पे, इंस्पेक्टर, आप जैसों को देखकर अपने देश के दुरभागये पर तरस आता है, देखे मिस्टर सक्षना, दिखाईए मत लिखिए, मैंने अखिल मिश्रा का कतल होते हुए अपनी आँखों से देखा है, और ख वो आज तक किसी मामले में अंदर नहीं आया है, कनिया का ये रेकॉर्ड बताते हुए बड़ी खुशी हो रही है आपको, इंस्पेक्टर, ये मामला कनिया के साथ साथ आपको भी भारी पड़ेगा, तुम जैसे लोग, हम जैसो का कुछ नहीं बगाड सकते, मास्टर, तेरे पाउं के नीचे कोई जमीन नहीं, कमाल ये है के फिर भी तुझे यकीन नहीं, ठाने दाल लिट्रूचर का लेक्टरार इतना बहादूर होगा, ये पहली दाफा देखा है मैंने समाज के बुरे लोगों के खिलाफ इनके अंदर तो तेजा भरा हुआ है भावी सुरत पत्नी सब की दीदी होनी चाहिए, सिवाए आपके कल प्रीदी से राखी बंदवाले में, आप कहे तो आप मेरे खिलाफ बयार देता है कि अच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च् यह तुने ठीक नहीं क्या प्रोफेसर मुझे बाहर आने में ज्यादा वक्त नहीं लगेगा जिस दिन मैं बाहर आया न अगर एक भी लवज निकाला तो तु अदालत में अपनी गवाही देने के भी काबिल नहीं रहेगा क्या रहे सब यह तुम्हारा काम कर रहा हूं इंस्पेक्टर वो रहा कन्या अखिलमिश्णा का खूनी हां मगर तुम यह सब कर रहे हो इसका मतला समझते हो समझता हूं इंस्पेक्टर समझता हूं और तुम्हारा काम काज भी अच्छी तरह समझ गया हूं मैं मेरी रिपोर्ट के बाद बजाए से गिर्फतार करने के तुमने इसे आगाह कर दिया और इसने मेरे ही घर पे मुझ पर हमला किया किसी ने देखा आसपड़ उसका कोई गवा जी हां यह सब मेरी मौजूदगी में हुआ है इंस्पेक्टर आप हमेशे कोई न कोई बाहना ख हाथ चुडियां पहनने के भी लायक नहीं है देखो सकसे ना दिखाई यह नहीं सुनिये अप्राधी आ चुका है सलाखों के पीछे यह इसने इस शहर में तवाही का तंडव मचाय हुआ है जीना मोहाल हो गया शरीफ लोगों का इस शहर में जहर उतार रहा है समाज की नसो कोई हुई आत्मा को जगाओ अपने बचे कुछे जमीर को ठटोलो और कानून की पकड़ को इतना धीला मत छोड़ो के इंसाफ के लिए इसे कोई भी अपने हाथों में ले सके मैंने सोचा था शायद कनिया का मनुसाया हमारे खुशों के घर उंदर पर नहीं पड़ेगा पर मुझे क्या पता था इतनी बड़ी बात आप लोगों ने चुपाई मुझ से क्यों भाईया क्यों भावी अगर मुझे यह सब पता होता तो भाईया की यह हालत ना होती यह सब छुपाने की भूल आपने की और सजा मैंने पाई विजू हाँ भावी मुझे धोके से इस चाल में भचाया गया भाईया को अज जाने में चाकू मैंने ही मारा था तूने भावी रुपह चोरी हो जाने के बाद मुझे यह लगा कि भाईया को किसी के सामने मदद के लिए हाथ पहलाना पड़ेगा तो मैंने बाबुराम के कहने पर रुप्यों के लिए किसी को मारने का काम ले लिया उस कभीने ने कितनी बेदर्दी से भहिया को चाकु मारा। मुझे बाफ कर दो भावी, मुझे माफ कर दो। नहीं विजू, दोशी तु नहीं है। बूल से तुने जिस सुहाक को छिनने की कोशिश की। वो मेरा है, है ना। मैंने तुझे माफ कर दिया। और प्राशित से पाप धूल जाते हैं। बाबी, मैं उसे बरबाद कर दूगा। मैं उसे इस गुना की बहुत बड़ी सजा दूगा। जिस तरह मैं अपने अंदर के तुफान को नहीं रोक सकता, उसी तरह आप भी मुझे नहीं रोक सकते। अब ये तूफान दुश्मनों की दुनिया को उचाड़ कर ही थमेगा। विजू। अपने भाई। लगता है आजकल तेरे को विजे से बहुत डर लगता है भाई। क्या बहुत? मैं डरता हूँ उससे! ने भाई। तू तराना है मिरे को! मैं नहीं डरता भाई। वो केके भाई न यहां अंदर का काम दिया इसलिए। वरना अपन अगर बाहर होता ना तूस विजे को सलाव डारे। विजे। केके, चुहो की तरा चुपके बैठा यहां। बोल, केके कहा है। मैं मेरे को नहीं बालू। बोल, केके कहा है। वो, दर्या किनाने वाली सिमेट वैक्टरी में। मुल्या, हाँ भई, मुल्या अरे यार, कहा नहीं डूला तुझे। क्यों? क्यों? क्योंकि तेरी मुश्किलों में हम भी तेरे साथ हैं। इसकी कोई जरूरत नहीं। कैसा बात करता है रे तू। यह जंग सिर्फ मेरी अपनी है, सिर्फ मेरी। और इस जंग में, मैं अपने दोस्तों की खुर्वानी नहीं दे सकता। विजे, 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 कहाँ जा रहे हो तुम। मेरे भाई वो, वो इंसान ही विजे, वो हैवान हैवान। तब कुछ हो गया विजे। तुम, तुम कुछ नितनी लिए शहर चोड़के चले जा विजे। तुमने ठीकी का है, वो हैवान है. उसकी मौत मेरे हैं. Caaaaaaahhhh!!! Cık! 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 He he.. çor çor! Gel hani, gel! Keke! Keke, çor de! Cık! Ver! Çoruuu!! Keke, çor de! Kazam kazan.. Çoruuu!! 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 नप्डुँ, भड़ाइ, भावाइ, भड़ाइ, भावाइ, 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 भावाइ! ऑवराप, सली नरुको यर्ड़ी तुये! आवाउ! पर बार, बागा, ब्रॉट में और बागा नेख, बागा. बहुत हो गया! तु क्या के को निचा दिखाना चाहती है? मैं तेरे भाई की जिंदीगी हो, जिससें बेसुरा कर दिया, तुसी के भाई के साथ अपनी जिंदीगी के तार चोड़ना चाहती है? अपनी शिकस के रास्ते में आने वाले हर्तार को मैं काट देता हूं हलो के के बोल रहा हूं किसी भी खुबसूरत चीज को बुरी खबर देना कुछ ठीक नहीं लगता खेर तुम्हारा लाडला देवर विजय जिंदगी और मौत के बीच जूज राय बिचारा नहीं क्या है मेरी मिजी को हलो वो कुलाबा के पुराने कार खाने में अंतिम सांसे गिन रहा है अपने पती से काओ कि अपनी तूटी फूटी आवाज में उसे लोरियां सुनाए ताकि वो चैन से सो सके सुबर हम अभी आ रहे हैं जंगेज मेरी बात सब जुरा भी को jokaते है waु coaching कola चबहँ क्रभाई का उ northernim semaine लिटो फ्ल राकि देख़ो ऴेज़ ख्मक वेज़ एकützen लिच एक्रूँ हुए इंए हुए ऑड नए ere नूँआ। विजू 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 भाया, आप विजू विजू देखे, किसी भी तरगत तनाओ, आपको ज्यादा नुक्सान पहुचा सकता है अगर आप अपने दिमाग पतादा बोश डालेंगे, तो फिर ट्रीटमेंट का कुछ फाइदा नहीं होगा कुछ नहीं होगा तुम्हे है विजू कुछ नहीं होगा तुम्हे यह ममूली यह ममूली साखम तेरा कुछ नहीं बिकान सकते है, मेरे भाई विजू, कुछ नहीं होगा तुरे कुछ नहीं होगा दुश्मनों की तबाई अभी देखनी है विजू यह लडाय यह लडाय अभी लडनी है सुनी, कहा जा रहाए विजू? विजू? विजू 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 कर दो जपने लिह बजभ को अर्फ किप किर सु से माँ新े कर रप कि अ के अ कि अणिए युका जाओग हो उताओगा कि पुचा जए इसकार भाती हे खरावएब बदोफा एलिए जाना जाहा है, जुझा जाहा है, जुब कि तो इसकार भाम कि जाहा है, पुझा पुझा टीज़ी spouse दो इसकार कि उत् legalरे वाले टीए जए युझा जए एलिएटिका फु तो चो रिख और बाम बुच्छेड बुचे दए इसके आवास? मने कहा था, बेबसी का भिगला रूप बहुत बयानक होता है अब तेरी एक गुंड़ा ताकत हमारा मुकाबला नहीं कर सकते जंगेज, इसे भी पडेल की तरा खत्म कर दो कर दो आपू कर दो इसे एक, बक्षा मुका तरा आपकश्रा एकश्रा अ Size een दो झाल, राप हुआ है यह अच्छ主 concert तरव एक धरिये अ पाल, दो जांगा घ्स हुञ टुछ गुछ सकती न्टया उ curious इजक़! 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 भाया! लुओ प्सर लीक हो आ पारी है πेराली थामने दुआ है इसा है इसा होने प्सर, अजब यदिक ही जब वारी है इसा है है तो युआ है इसा है जब में देमा भराइब में तो आरवा है जब फिर दिल बड़ा है प्रॉस्त हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है राल डाल राल लिघ्ट से लिजगे हां और Richmond इप मादो पीजगे हां जा arch tissue बवादूबंया कर अजनी錯 झाल ठाफ बॉर्ण बॉर्ण new नॉर्ण लॉर्ण उर्रूर् scientifically John from wanna झाल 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 आप आप को रहा को रहा पापा चाचाचा हम डर लग रहे पापा पापा रहे बहुत डर लग रहे फुर में पहुत डर लग रहे पापा कि तो रिटू के आवच लगने पापा उतर हूंगे वो लोग चलो दाप। पापाप पापाइब जैं गाइब जैंग जैंगो पापा जा मुए जैंगो जाओने जैंगो भुट प्र दिलिस अजो जए गड दूए बलाओ पुट पुटाट पुटाब गड़ा पुटाब टुटाब गड़ा उटटाब घटाब पुटाब गोटाब धि एब पुटाब आपाााााााााााााााााााााा। हょ फुआ हूग! हुआ हाग... कर दो नहाँ, ही happiness झाल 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 तुझे एक बार मौत देखर मेरी इंतकाम की आग थंडी नहीं होगी तु चितनी बार इस धर्ती पर आएगा एरी मौत का कारण मैं ही बनूँगा झाल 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 विशू! विशू! वाँ! वाँ! हाँ! हाँ! इंस्पेक्टर, आप विजय को क्यों हचकरी पेना रहे हैं? इसने केके जैसे पापी को मार कर कोई गुला नहीं किया! मैं समझता हूँ, इस बात के मुझे खुद अफसोस है, मैं कबूल करता हूँ, कि कानुन की कुछ कमी के वज़े से ही, केके जैसे मोजरिम फलते फुलते हैं, लेकिन हमारी कुछ बंदिश हैं, कुछ दाइरे हमें बांद देते हैं, मैं कोशिश करूँगा, विजय को कम से कम सदा हो! भाभी प्लीज, आप लोग इस तरह, अब इन आखों में आजसों नहीं होने चाहिए, विजय को उसकी विजय के लिए आजसों से नहीं मुस्कुरा के बिदा कीजिया, हम, प्रशांद, तंबी, नहीं तंबी, ए, मांगिलाल, मांगिलाल नहीं, कणे पण, बीजु, कफ में तंबे और्म झाल झाल कर दो कर दो कर दो